हेलो एवरीवन, आज हम BEd 2nd year के पेपर थर्ड यानी कि समावेशी शिक्षा से एक विशेष प्रश्न पर चर्चा करेंगे। प्रश्न है हमारा, सहकारी अधिगम क्या है, समावेशी बालकों के लिए सहकारी अधिगम के क्या लाभ हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि सहकारी अधिगम होता क्या है। सहकारी अधिगम में जो छात्र होते हैं वो समूह बनाकर सीखते हैं, चाहे वो पाठ हो या कोई स्किल हो, उन सबको वो समूह बनाकर आपस में ही सीखते हैं और अध्यापक निर्देशक की भूमिका में होता है। तो हमारे प्रमुख बिंदु हैं सहकारी अधिगम, सहकारी अधिगम के उद्देश्य, समावेशी बालकों के लिए सहकारी अधिगम के दिशा निर्देश, सहकारी अधिगम के तत्व और समावेशी बालकों के लिए सहकारी अधिगम के लाभ। तो फर्स्ट जो हमारी हेडिंग है वो है सहकारी अधिगम। होता क्या है कि भारतीय विद्यालय प्रणाली में ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है जहाँ बालक समूह में कार्य करते हों। हमारे यहाँ वैसे समावेशी शिक्षा लागू है, लेकिन हमारा जो स्कूल का जो या विद्यालय का हमारा जो माहौल रहता है वो इस तरीके का रहता है कि अध्यापक पढ़ा रहा है और बच्चे क्लास में बैठकर पढ़ रहे हैं। ऐसा बहुत कम होता है कि बच्चे आपस में समूह बनाकर किसी पाठ को याद कर रहे हों या एक दूसरे से उसको प्रश्न पूछ रहे हों या फिर कोई भी किसी भी प्रकार का क्रियाकलाप वो एक दूसरे का समूह बनाकर सीख रहे हों। समावेशी कक्षा में जहाँ असंख्य बालक होते हैं वहाँ बच्चों को सहकारी अधिगम विधि से पढ़ाया जा सकता है। समावेशी कक्षा में यानी कि अब समावेशी कक्षा में अब ज़रूरी तो नहीं है कि सारे बालक हमारे सामान्य हों, और समावेशी कक्षा में सामान्य बालक भी होते हैं, विशिष्ट बालक भी होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जब समावेशी कक्षा में जहाँ असंख्य बालक होते हैं, जहाँ अधिक संख्या में बालक होते हैं, तो वहाँ बालकों को क्या किया जाता है, सहकारी अधिगम विधि से पढ़ाया जाता है। तो इस तरह से बच्चे सीखने में एक दूसरे की मदद करते हैं। इस विधि में हम क्या करते हैं सहकारी अधिगम में कि जो बच्चे जिस जिस बुद्धि के बच्चे या जिस जिस कैटेगरी के बच्चे हम बांट लेते हैं कि कोई बच्चा सामान्य बुद्धि का है या कोई बच्चा विशिष्ट बुद्धि का है, तो उनको हम समूह में बांट देते हैं ताकि उसके बाद क्या होता है कि वो बच्चे अपनी बुद्धि के हिसाब से एक दूसरे की मदद करके, एक दूसरे से प्रश्न पूछकर इस तरीके से वो सीखते हैं, इस तरीके से वो जल्दी सीख लेते हैं। तो वे समस्याओं के समाधान एवं कार्य पूरा करने के लिए एक दूसरे के साथ सहयोग करते हैं। तो बच्चे क्या करते हैं, जब समूह बना देते हैं बच्चों का, तो बच्चे कार्य पूरा करने या उनके सामने जब भी कोई भी चीज़ सीखने में समस्या आती है उसके समाधान के लिए वो एक दूसरे का सहयोग करते हैं। तो ये एक ऐसी अधिगम प्रक्रिया है जिसमें एक जैसे योग्यता के बालक समूह बनाकर एक ही उद्देश्य को पाने का प्रयास करते हैं। एक ही योग्यता का मतलब कि कुछ जैसे कि समावेशी शिक्षा में, समावेशी कक्षा में जो बालक होते हैं वो खाली सामान्य बालक तो होते नहीं हैं, उसमें विशिष्ट बालक भी शामिल होते हैं। इसीलिए एक जैसी योग्यता के बालकों को समूह बनाकर उनको प्रश्न दिए जाते हैं या उनको कुछ चीज़ें सीखने के लिए दी जाती हैं। अध्यापक निर्देशक की भूमिका में होता है, वो ये देखता है कि बालक किस गति से सीख रहे हैं और क्या सीख रहे हैं। तो इस तरीके से बालक जल्दी सीखते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं। इससे समावेशी कक्षा में माहौल भी सकारात्मक बन जाता है। ऐसे में भी एक दूसरे का सहयोग करते हैं। सहकारी शिक्षा बालकों को योग्यता एवं निपुणता हासिल करने में मदद करती है, जैसे सुनना, प्रश्न पूछना, मदद लेना, सुझाव देना, उत्तर देना आदि। तो सहकारी अधिगम में क्या होता है कि बच्चों के जब समूह बना दिए जाते हैं और बच्चे को कोई टास्क दिया जाता है या कोई भी क्रिया उनको सीखने को दी जाती है, तो बच्चे एक दूसरे की मदद करते हैं, एक दूसरे को सुनते हैं, उनसे प्रश्न पूछते हैं, मदद लेते हैं और एक दूसरे को मदद देते भी हैं, सुझाव भी देते हैं और उत्तर भी देते हैं। इस प्रकार से बच्चे कोई भी चीज़ को सहकारी अधिगम के माध्यम से सीखते हैं। तो अध्यापक क्या करता है? अध्यापक योजना करता है एवं मूल्यांकन करता का कार्य करता है। यानी कि अध्यापक केवल सहकारी, जब सहकारी अधिगम द्वारा बच्चे सीखते हैं तो अध्यापक केवल योजनाएँ बनाता है, उनका मूल्यांकन करता है और गाइड करता है बच्चों को, और ये देखता है कि बच्चे सही तरीके से सीख रहे हैं या नहीं सीख रहे हैं। और तो उसको सुनिश्चित करना पड़ता है, यानी कि अध्यापक को ये सुनिश्चित करना पड़ता है कि बालक अपने अधिगम का उत्तरदायित्व तो खुद लें, उनका ध्यान समूह के सदस्यों के मध्य बातचीत पर बना रहे, समूह का प्रत्येक सदस्य सीखने में एक दूसरे की मदद करे, प्रत्येक सदस्य अच्छी सामाजिक निपुणता हासिल करे। तो ये सारे कार्य जो हैं वो अध्यापक को देखने होते हैं। उसके बाद हमारा आता है सहकारी अधिगम के उद्देश्य। तो समावेशी अवस्था में सहकारी अधिगम के निम्नलिखित उद्देश्य हैं। फर्स्ट है हमारा कि बालक को सहकारी अधिगम की अवस्था में विशिष्ट आवश्यकताओं को पूरा करने का अवसर मिले। दूसरा है हमारा विशिष्ट आवश्यकता वाले बालकों के लिए सीखने के लिए उपयुक्त वातावरण तैयार करना। जब सहकारी अधिगम में बच्चों का समूह बनाया जाता है तो विशेष आवश्यकता वालों बच्चों का समूह अलग बनाया जाता है, सामान्य बालकों का समूह अलग बनाया जाता है, ताकि बच्चे अपनी गति के हिसाब से अच्छे से अच्छा सीख सकें। तो विशिष्ट आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए सही एनवायरनमेंट बनाना ये भी सहकारी अधिगम का उद्देश्य में आता है। तो बालक को अपना उत्तरदायित्व तो समझने के लिए प्रोत्साहित करना, यानी कि बालक अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझे, समूह में जो उसको कार्य दिया गया है उसको पूरी तरीके से करे, तो ये भी सहकारी अधिगम के उद्देश्य में आता है। सहकारी समूह के सदस्यों के मध्य सामाजिक वातावरण को प्रोत्साहित करना, ठीक है।
उसके बाद हमारा आता है सक्षम और अक्षम बालकों के मध्य दोस्ताना वातावरण सुनिश्चित करना। यानी कि सक्षम और अक्षम बालक का मतलब है सक्षम बालक जो सामान्य बालक है, जो सामान्य गति से सीख पाते हैं, अक्षम बालक जो होते हैं जो सामान्य गति से नहीं सीख पाते उनको थोड़ा और टाइम लगता है, तो उनके मध्य दोस्ताना वातावरण भी सुनिश्चित करना ये सहकारी अधिगम का उद्देश्य होता है। परस्पर सहयोग और मदद के माध्यम से समस्या निदान की निपुणताओं को विकसित करना। तो जो बालकों की समस्या जब सीखने में कोई समस्याएँ आती हैं तो समूह में क्या होता है, वो आपसी सहयोग और एक दूसरे की मदद के माध्यम से उन समस्याओं का समाधान ढूंढ लेते हैं। तो उसमें इनको निपुण बनाना भी सहकारी अधिगम का उद्देश्य होता है। उसके बाद हमारा आता है सहकारी अधिगम के लिए दिशा निर्देश। तो एक अध्यापक को सहकारी अधिगम सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित दिशा निर्देशों का पालन करना चाहिए। फर्स्ट है हमारा, अध्यापक को पाठ के उद्देश्यों को स्पष्ट करना चाहिए। यानी कि बच्चे को कोई लेसन सीखने को दिया गया है समूह में, तो उस लेसन को सीखने का उद्देश्य क्या है वो, वो बच्चों के सामने स्पष्टता रूप से स्पष्ट रूप से रखना चाहिए। उसके बाद हमारा उसे बालकों को समूह में बांटना चाहिए। बालकों को सहकारी अधिगम में बालकों को समूह में बांटकर ही सिखाया जाता है। उसके बाद हर समूह को छोटे आकार का होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप पचास पचास बालकों का समूह बना दें, छोटे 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 समूह बनाएं ताकि बच्चों को आसानी रहे। उसे बालकों के लिए ऐसा वातावरण तैयार करना चाहिए तभी एक दूसरे के ज़्यादा नज़दीक या दूर ना रहें। यानी कि इस तरीके का वातावरण नहीं होना चाहिए कि बच्चे क्या कहते हैं ज़्यादा ही वो, वो बहुत ज़्यादा ही नज़दीक है, या इसी तरह का बालक नहीं होना चाहिए कि बच्चे बहुत ज़्यादा ही एक दूसरे से दूर दूर हैं। तो अध्यापक को समूह के हर सदस्य को भूमिका प्रदान करना चाहिए, जैसे नेता एवं सदस्य। अब जैसे आपने समूह बना दिए, अब तो समूह में कोई ना कोई लीडर आपको बनाना पड़ेगा और बाकी सबको मेंबर्स बनाना पड़ेगा। तो इस प्रकार से ये अध्यापक का कार्य है कि अध्यापक समूह के अंदर हर एक मेंबर को, यानी कि हर एक सदस्य को समूह के अंदर कोई ना कोई भूमिकाएँ प्रदान करे। तो अध्यापक को इनकी भूमिकाओं को बदलते भी रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर आज किसी को लीडर बना दिया किसी समूह के अंदर तो वो हर एक कार्य में या हर एक स्किल सीखते टाइम वही लीडर है। आपको बराबर से उनकी भूमिकाओं को बदलते रहना चाहिए। उसके बाद वह समूह को कार्य दें एवं इसके साथ ही सामग्री भी वितरित करें। तो समूह को कार्य देना, उनको सामग्री देना, ये भी कार्य किसका होता है? ये अध्यापक का ही कार्य होता है। वह व्यक्तिगत जवाबदेही सुनिश्चित करे, यानी कि हर एक बालक सीख रहा है हर और अपने समूह में अन्य बालकों की भी ठीक तरीके से मदद कर रहा है, तो उसकी अकाउंटेबिलिटी यानी उसकी जवाबदेही भी जवाबदेही भी अध्यापक को सुनिश्चित करनी पड़ती है। वह समूहों एवं समूह के बालकों के मध्य परस्पर वार्तालाप सुनिश्चित करे। अब वो अलग अलग समूह में जो बच्चे हैं और एक समूह में जो बच्चे हैं उनके मध्य परस्पर बातचीत हो, ये भी अध्यापक का ही कार्य है कि वो इस बात को सुनिश्चित करे। उसके बाद हमारा आता है, ये है हमारे सहकारी अधिगम के तत्व। तो पहला है हमारा सकारात्मक अंतःनिर्भरता, दूसरा है हमारा प्रत्यक्ष अथवा साक्षात अंतःक्रिया, तीसरा है हमारा व्यक्तिगत उत्तरदायित्व, चौथा है हमारा अंतः व्यक्तिगत कौशल और फिफ्थ है हमारा समूह प्रक्रियाकरण। तो आगे हम इनको पढ़ते हैं। पहला है हमारा सकारात्मक अंतःक्रिया यानी कि पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस। तो समावेशी स्कूल में छात्रों को यह सोचना तथा मानना चाहिए कि वह समूह सहयोगियों से जुड़े हुए हैं तथा वह तब तक सफल नहीं हो सकते जब तक समूह के अन्य सहयोगी सफल नहीं होते। यानी कि जब हम समावेशी स्कूल में जब हम सहकारी अधिगम से बच्चों को सिखाते हैं, जब समूह बनाते हैं, तो समूह में हर बालक को इस बात को सोचना चाहिए, इस बात को मानना चाहिए कि सब जब तक समूह का हर एक बच्चा नहीं सीखता है, हर एक बच्चा सफल नहीं होता, तब तक उसकी सफलता भी सुनिश्चित नहीं होगी क्योंकि वो समूह में है। उसके बाद हमारा आता है सकारात्मक अंतःनिर्भरता। ऐसी स्थितियों को प्रोत्साहित करती है जिनमें छात्र यह समझ जाते हैं कि उनके कार्य समूह के कार्यों में सहायक होते हैं। वे ये भी समझते हैं कि अधिगम में समूह के सभी सदस्य संसाधनों को मिलजुल कर बांटकर कार्य करते हैं तथा एक दूसरे को पारस्परिक सहयोग तथा प्रोत्साहन देते हैं और अपनी सामूहिक सफलता का जश्न मनाते हैं। तो जो पहला जो हमारा सहकारी अधिगम का जो तत्व है सकारात्मक अंतःक्रिया, उसके अंतर्गत यही है कि प्रत्येक बालक अपनी ज़िम्मेदारी समझे और प्रत्येक बालक ये देखे कि वो जो भी कार्य कर रहा है वो सीधे तौर पर उसके समूह के अन्य बालकों को भी प्रभावित करेगा, उन पर भी असर डालेगा। इसलिए अच्छा है कि वो अपने जितने भी उसको संसाधन दिए जाते हैं बच्चों को, वो मिलजुल कर उसमें बांट कर कार्य करें, एक दूसरे का सहयोग करें और एक दूसरे को प्रोत्साहन भी दें और जो भी सफलताएँ मिले वो आपस में उसका जश्न भी मनाएँ। उसके बाद हमारा आता है साक्षात्कार साथ या साक्षात अंतःक्रिया यानी कि फेस टू फेस इंटरेक्शन। इसमें क्या होता है कि उत्साहवर्धक अंतःक्रिया ऐसे व्यक्तियों में देखने को मिलती है जो एक दूसरे को अच्छी तथा प्रभावशाली सहायता प्रदान करते हैं। वे एक दूसरे के साधनों को आदान प्रदान करते हैं, सूचनाओं का अच्छा प्रक्रियाकरण करते हैं और एक दूसरे के निष्पत्ति में सुधार के लिए प्रतिपुष्टि प्रदान करते हैं। अच्छी गुणवत्ता वाले निर्णय लेने, समस्याओं को सही ढंग से समझाने के लिए समूह निर्णयों को चुनौती देते तथा तर्क वितर्क करते हैं। पारस्परिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए प्रयासों में बढ़ोतरी करते हैं। समूह के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए एक दूसरे के प्रयासों को प्रभावित करते हैं। विश्वसनीय एवं ज़िम्मेदारी से कार्य करते हैं और विशिष्ट बालकों को सामान्य छात्रों की अपेक्षा उत्साहित अंतःक्रिया की अधिक आवश्यकता होती है। तो पहला जो हमारा सहकारी अधिगम का जो तत्व है सकारात्मक अंतःक्रिया, इसमें समूह के ही सारे बालक एक दूसरे को प्रोत्साहित करते हैं, एक दूसरे का सहयोग करते हैं। लेकिन जो हमारा जो दूसरा तत्व है साक्षात्कार या साक्षात अंतःक्रिया यानी कि फेस टू फेस इंटरेक्शन, इसमें क्या होता है कि समूह में आ, कुछ बालकों समूह में ही ऐसे कुछ बालकों का ऐसा समूह बन जाता है, वो एक दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, तो इसलिए वो एक दूसरे को साधन प्रदान करते हैं। बल्कि समूह में जो कार्य करते हैं उसमें जो समस्याओं जो भी कार्य करते में जो भी समस्याएं आती हैं तो उनमें निर्णय लेने के लिए, तर्क वितर्क करने के लिए और और उन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए अच्छे से अच्छा प्रयास करते हैं और एक दूसरे का वो सहयोग करते हैं। उसका हमारा आता है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व। सहकारी अधिगम का तीसरा महत्वपूर्ण तत्व क्या होता है? व्यक्तिगत जिम्मेदारी, यानी कि अध्यापक को छात्र तथा समूह को प्रतिपुष्टि भी प्रदान करनी चाहिए, यानी कि फीडबैक भी बच्चों को देना चाहिए। व्यक्तिगत जिम्मेदारी को सफल बनाने के लिए अध्यापक निम्नलिखित ढंग अपना सकता है। पहला है समूह का आकार छोटा करना। समूह का आकार छोटा होगा तो जो बच्चों की जो व्यक्तिगत जिम्मेदारी है वो बढ़ेगी और अच्छी तरीके से नजर आएगा कि कोई बच्चा किस तरीके का कार्य अच्छी तरीके से कर रहा है। उसके बाद समूह में विशिष्ट बालकों की पहचान करना तथा उन्हें अपने व्यक्तिगत उत्तरदायित्व के प्रति प्रोत्साहित करना। ठीक है, तो समूह में जो हमारे समावेशी कक्षा में जो विशिष्ट बालक हैं उनका समूह बनाना और समूह में उन विशिष्ट बालकों की पहचान करना और उन्हें अपने व्यक्तिगत जो उत्तरदायित्व उनके हैं उनके लिए उनको प्रोत्साहित करना है। ठीक है, उसके बाद प्रत्येक छात्र की व्यक्तिगत परीक्षाएं लेना, छात्रों को एक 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 करके बुलाना तथा परीक्षा देना। उसके बाद आता है बच्चों को देखेकर समूह के प्रत्येक सदस्य द्वारा समूह के कार्य में की गई भागीदारी तथा सहयोग का रिकॉर्ड रखना, यानी कि बच्चे को जो व्यक्तिगत रूप से जो जिम्मेदारी दी गई है तो उसका जिम्मेदारी का समूह में उसकी क्या भागीदारी रही है, उसका सहयोग का क्या रिकॉर्ड रहा है, ये सभी उस सबका रिकॉर्ड रखना वो अध्यापक का कार्य है। और प्रत्येक समूह में किसी एक छात्र को निरीक्षक का कार्य भी सौंपना चाहिए। जैसे एक लीडर होता है, बाकी सब सदस्य होते हैं, तो कोई ना कोई किसी छात्र को निरीक्षक भी बनाना चाहिए कि समूह में सारे कार्य सही प्रकार से हो रहे हैं या नहीं, और छात्रों को ये बताना कि उन्होंने क्या तथा कैसे सीखा है। तो ये कार्य किसका होता है? ये कार्य हमारा अध्यापक का होता है। ये बच्चे को जो व्यक्तिगत जिम्मेदारियां दी गई हैं वो ठीक तरीके से निभा रहा है या ना नहीं निभा रहा है, उसका रिकॉर्ड रखना, बच्चे को ये बताना कि उन्होंने कैसे और क्या सीखा है। तो ये सब कार्य किसके होते हैं? ये सब कार्य अध्यापक के होते हैं। उसके बाद हमारा आता है सहकारी अधिगम का जो हमारा फोर्थ तत्व है वो है अंतः व्यक्तिगत कौशल, यानी कि इंटरपर्सनल स्किल्स। इसमें क्या है कि छात्रों के प्रयासों में उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए आपसी तालमेल पैदा करने के लिए छात्रों को निम्नांकित कार्य करने चाहिए।
यानी कि समूह में जो बच्चों को उद्देश्य दिए गए हैं तो उन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए एक दूसरे से तालमेल बिठाने के लिए सामंजस्य अच्छी तरीके से समूह में बच्चों के बीच में बैठे, उसके लिए बच्चों को ये कार्य करने चाहिए। क्या? कि उन्हें एक दूसरे को जानना तथा समझना चाहिए और एक दूसरे पर भरोसा करना चाहिए। यानी कि समूह में जो भी बच्चे हैं, जितने भी बच्चे हैं, ज़रूरी है कि वो एक दूसरे को जानें, समझें और एक दूसरे पर भरोसा करें, तभी उनका कार्य सफल होगा। उसके बाद आता है उन्हें एक दूसरे के साथ सही व उचित तरीके से बातचीत भी करनी चाहिए, ठीक है। और आगे हमारा उन्हें एक दूसरे को और विशेषतः विशिष्ट बच्चों को स्वीकार करना चाहिए ताकि उनके साथ सहयोग करना चाहिए। मान लीजिए आपके समूह में कुछ बच्चे विशिष्ट बच्चे हैं तो उनकी जो सीखने की गति है वो सामान्य बच्चों से अलग होती है, इसीलिए ज़रूरी है कि उन बच्चों को आप सहयोग प्रदान करें और उनको स्वीकार करें। जिस प्रकार से वो सीख पा रहे हैं, जिस गति से वो सीख पा रहे हैं, उसको भी वो उन बच्चों को सहयोग प्रदान करें। उसके बाद हमारा आता है समूह प्रक्रियाकरण यानी कि ग्रुप प्रोसेसिंग। तो समूह प्रक्रियाकरण का उद्देश्य समूह के सदस्यों को समूह के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयासों को स्पष्टता प्रदान करना तथा इसमें सुधार लाना है। समूह प्रक्रियाकरण द्वारा विशिष्ट बालक भी आत्मविश्वासी बन जाते हैं क्योंकि अध्यापक सहकारी अधिगम समूहों का विधिवत अवलोकन करता है। तो अब समूह प्रक्रियाकरण में क्या होता है कि जो बच्चों के हमने समूह बनाए, कोई भी कार्य सीखने के लिए या कोई पाठ याद करने के लिए या या कोई भी भाषा सीखने के लिए, जैसे इंग्लिश बच्चे सीखने के लिए, तो जो उनका मान लीजिए कि इंग्लिश सीखने के लिए हमने बच्चों का समूह बना दिया क्लास में, अलग अलग समूह बनाए, तो अब हमारा उद्देश्य क्या हुआ, इंग्लिश सीखना। तो इंग्लिश सीखने का उद्देश्य प्राप्त करने के लिए जो प्रयास बच्चों द्वारा किए जाएँ उनमें स्पष्टता होनी चाहिए और स्पष्टता होने के साथ साथ उनमें सुधार भी आना बहुत ज़रूरी है कि मान लीजिए आप जो जिस तरीके से बच्चे सीख रहे हैं या एक दूसरे को प्रश्न पूछ रहे हैं या एक दूसरे की जिस प्रकार से भी सहयोग कर रहे हैं, उसमें भी सुधार आना ज़रूरी है ताकि हमारा जो उद्देश्य है, यानी कि अभी हमारा उद्देश्य है इंग्लिश सीखना, तो जैसे वो इंग्लिश हम कैसे सीखेंगे, बच्चे एक दूसरे से प्रश्न पूछें, ट्रांसलेट करें, बातचीत करें, तो इस प्रकार से बच्चों स्पष्ट उद्देश्य में स्पष्टता होनी चाहिए और जो भी वो स्किल सीख रहे हैं उसमें सुधार करना करते रहना भी उनका उद्देश्य होना चाहिए। उसके बाद हमारा था अपने इसी कार्य के दौरान अध्यापक इस बात के बारे में जान पाता है कि छात्र क्या समझ रहा है और क्या नहीं। छात्रों द्वारा एक दूसरे को दी गई व्याख्याएं इसके बारे में अमूल्य जानकारी प्रदान करते हैं कि छात्र विभिन्न धारणाओं, शिक्षण रणनीतियों, सहकारी अधिगम के तत्वों के बारे में कितनी अच्छी तरह से समझते हैं। यानी कि बच्चे को हमने कोई कार्य दिया कोई तो उस कार्य को सीखने में बच्चे किस तरीके से व्याख्याएँ दे रहे हैं, किस प्रकार से जानकारियाँ दे रहे हैं, कि क्या वो शिक्षण रणनीतियाँ अपना रहे हैं और इस और कितना वो सहकारी अधिगम को समझ पा रहे हैं। तो जब भी हम तो ये सब हमें कैसे पता लगता है? ये हमें समूह प्रक्रियाकरण यानी कि ग्रुप प्रोसेसिंग द्वारा ही पता लगता है। इसके बाद हमारा आता है समावेशी बालकों के लिए सहकारी अधिगम के लाभ। तो हमारा समावेशी बालकों है तो सहकारी अधिगम को शिक्षण तकनीक के रूप में अपनाने के लिए सहकारी अधिगम के निम्नलिखित शैक्षिक लाभ हैं। यानी समावेशी बालकों हैं तो समावेशी बालक में विशिष्ट बालक और सामान्य बालक, तो इनके लिए सहकारी अधिगम को एक शिक्षण तकनीक के रूप में अपनाने के हमारे जो लाभ है वो इस प्रकार हैं। पहला है हमारा कि इस प्रणाली को अपनाने से विद्यार्थियों को अधिगम के प्रति उत्तरदायी बनाया जा सकता है। यानी कि बच्चों को जब हम समूह में बांट दे देते हैं बांट देते हैं और उनको जो कार्य दिए जाते हैं, यानी कि उनको कोई पाठ याद करने को दिया या हमने कोई उनको भाषा सीखने को दी, तो इस प्रकार से बच्चे अपने अधिगम के प्रति, अपने पढ़ाई के प्रति जिम्मेदार बन जाते हैं, क्योंकि हम उनके सीखने का जो उत्तरदायित्व है वो हम बच्चों के ऊपर ही सौंप देते हैं। उसके बाद हमारा आता है सेकंड कि विद्यार्थियों में उच्च स्तरीय चिंतन कौशलों, समीक्षात्मक चिंतन तथा मौखिक संप्रेषण कौशल का विकास होता है। समूह में जब बच्चे सीखते हैं तो बच्चे चिंतन, जो उनका जो चिंतन करने का जो तरीका है उसमें सुधार होता है। समीक्षात्मक चिंतन वो अच्छा करते हैं, जो कार्य वो कर रहे हैं उनकी समीक्षाएँ करते हैं, या अन्य समूह में जो बच्चे कार्य कर रहे हैं उनकी भी वो समीक्षाएँ करते हैं। इसी प्रकार से उनका समीक्षात्मक चिंतन भी अच्छा होता है। मौखिक संप्रेषण संप्रेषण यानी कि जो वो एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं उनका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो भी अच्छा होता है। तीसरा हमारा इसमें अधिगम प्रक्रिया शिक्षक केंद्रित न हो रहकर विद्यार्थी केंद्रित बन जाती है। जब क्लास में जब अध्यापक बच्चों को पढ़ाता है तो जो ये अधिगम प्रक्रिया हमारी जो होती है वो शिक्षक केंद्रित होती है कि शिक्षक पढ़ा रहा है, बच्चे पढ़ रहे हैं। लेकिन सहकारी अधिगम में क्या होता है, बच्चे एक दूसरे को साथ में लेकर ही चीज़ें सीखते हैं, इसीलिए इसमें जो अधिगम प्रक्रिया है वो विद्यार्थी केंद्रित बन जाती है। उसके बाद फोर्थ है हमारा, इससे विद्यार्थियों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सक्रिय रूप से भागीदार बनाने में मदद मिलती है। अब जैसे क्लासेस में क्या होता है कि टीचर पढ़ा रहा है, अब कोई बच्चा ध्यान दे रहा है, कोई बच्चा ध्यान नहीं दे रहा है, लेकिन जब भी हम बच्चों को सहकारी अधिगम द्वारा सिखाते हैं तो बच्चे को समूह में बांटते हैं और समूह में प्रत्येक बच्चे का कोई ना कोई कार्य उसको सौंप ही देते हैं। तो इस प्रकार से वो जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में हर एक विद्यार्थी सक्रिय रूप से शामिल हो जाता है। उसका फिफ्थ पॉइंट हमारा आता है, इस प्रणाली के द्वारा कमज़ोर छात्रों को तीव्र बुद्धि वाले बालकों के साथ रहकर सीखने से आगे बढ़ने के अच्छे अवसर प्राप्त होते हैं। तो सहकारी अधिगम में क्या होता है, जो बच्चे कम गति कम गति से सीख पाते हैं, कुछ बच्चे ज़्यादा गति से सीख पाते हैं, तो उनका जब हम समूह बना देते हैं तो जो कमज़ोर प्रवृत्ति के जो छात्र हैं वो तीव्र बुद्धि वाले जो छात्रों के साथ रहकर वो उनसे सीखते हैं और उनको आगे बढ़ने का भी अवसर मिलता है। उसके हमारा आता है कि सहकारी ढंग से अधिगम करने पर विद्यार्थियों को अपने साथी विद्यार्थियों के व्यवहार एवं कौशलों का निरीक्षण कर उन्हें सीखने के अच्छे अवसर प्राप्त होते हैं। सेवेंथ है हमारा कि इस प्रणाली के द्वारा विद्यार्थी प्रदर्शन, प्रयोग, व्यवहारात्मक तथा क्रियात्मक हौसलों का अर्जन अच्छी तरीके से कर पाते हैं। एट्थ है हमारा एक पक्षीय व्याख्यान तथा प्रदर्शन विधि को अपनाए रहने की अपेक्षा द्विपक्षीय अंतःक्रिया पर आधारित विधि के रूप में एक अच्छा शिक्षण अधिगम प्रदान करने में भी सहकारी अधिगम प्रणाली का अमूल्य योगदान है। एक पक्षीय व्याख्यान मतलब जब शिक्षक पढ़ा रहा है और सारे बच्चे पढ़ रहे हैं तो ये हमारा एक पक्षीय व्याख्यान हुआ और प्रदर्शन विधि हुई। द्विपक्षीय, अब लेकिन सहकारी अधिगम में क्या होता है, बच्चे एक दूसरे से अंतःक्रिया करके सीख रहे हैं, ठीक है, दूसरे से एक दूसरे से इंटरेक्शन करके सीख रहे हैं, तो इसमें जो सीखने की जो क्रिया हो जाती है वो द्विपक्षीय हो जाती है कि एक सिखा रहा है दूसरा सीख रहा है, फिर दूसरा सिखा रहा है पहला सीख रहा है। तो इस प्रकार से जो ये शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है वो एक पक्षीय व्याख्यान से काफ़ी अच्छी होती है। उसके बाद हमारा आता है कि इससे विद्यार्थियों के आदान प्रदान, चर्चा तथा पारस्परिक शिक्षण के द्वारा विद्यार्थियों में विषय वस्तु की बहुत अच्छी पकड़ तथा समझ हो जाती है। जब बच्चे एक दूसरे से किसी टॉपिक पर या किसी क्रिया सीखते समय एक दूसरे से बातचीत कर रहे होते हैं, सीखते टाइम या एक दूसरे से वाद विवाद कर रहे होते हैं, चर्चा कर रहे होते हैं, तो इस प्रकार से जो भी वो कंटेंट तैयार कर रहे होते हैं, जो भी वो पढ़ रहे होते हैं, एक दूसरे को सिखा रहे होते हैं, तो उनकी उस विषय वस्तु पर पकड़ बहुत अच्छी हो जाती है और समझ भी बहुत अच्छी हो। इसके बाद हमारा आता है समावेशी बालकों के लिए सहकारी अधिगम के लाभ। तो हमारा समावेशी बालकों है तो सहकारी अधिगम को शिक्षण तकनीक के रूप में अपनाने के लिए सहकारी अधिगम के निम्नलिखित शैक्षिक लाभ हैं। यानी समावेशी बालकों हैं तो समावेशी बालक में विशिष्ट बालक और सामान्य बालक, तो इनके लिए सहकारी अधिगम को एक शिक्षण तकनीक के रूप में अपनाने के हमारे जो लाभ है वो इस प्रकार हैं। पहला है हमारा कि इस प्रणाली को अपनाने से विद्यार्थियों को अधिगम के प्रति उत्तरदायी बनाया जा सकता है। यानी कि बच्चों को जब हम समूह में बांट दे देते हैं बांट देते हैं और उनको जो कार्य दिए जाते हैं, यानी कि उनको कोई पाठ याद करने को दिया या हमने कोई उनको भाषा सीखने को दी, तो इस प्रकार से बच्चे अपने अधिगम के प्रति, अपने पढ़ाई के प्रति जिम्मेदार बन जाते हैं, क्योंकि हम उनके सीखने का जो उत्तरदायित्व है वो हम बच्चों के ऊपर ही सौंप देते हैं। उसके बाद हमारा आता है सेकंड कि विद्यार्थियों में तो आपका सहकारी अधिगम वाला प्रश्न पूरा हो गया है। आगे मैं आपके लिए एनवायरनमेंट एजुकेशन का प्रश्न लेकर आऊँगी। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। Thank you.